Hey everyone, this is Vishwajeet and welcome to my channel be smarty. अभी तक दो वीडियोस में हमने देखा present tense, past tense और ये टेंस का आखिरी वीडियो है जिसमें हम लोग देखने जा रहे हैं future tense. हाँ, आखिरी का मतलब ये नहीं कि इसके बाद मैं टेंस की कोई वीडियो नहीं लाऊंगा। इसके बाद ऐसी वीडियोस आएंगी जिसमें बच्चे कहाँ पे गलती करते हैं, ऐसे कौन-कौन सी जगह है जहाँ पे टेंस में एरर्स पाए जाते हैं। ठीक है, तो चलो फटाफट हम लोग इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला टॉपिक है कि future tense में कितने tenses आते हैं। जैसे कि सारे tenses में हमने देखा फोर फोर tenses होते हैं, इसमें भी हमारे होंगे simple future tense, future continuous tense, future perfect tense and future perfect continuous tense. ठीक है, अभी तक हमने क्या क्या देखा? सिंपल प्रेजेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट था, Simple Past काफ़ी इंपॉर्टेंट था, in the similar way simple future tense भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी सभी future tense से simple future tense कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर तो आपको पता है कि future tense है तो वहाँ पे आपका शैल और विल तो आएगा ही आएगा। ये आपको पता ही है कि शैल किसके साथ लगता है, आई और वी के साथ, और दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सबके साथ विल लगता है। ठीक है, अगर मैं अफर्मेटिव के स्ट्रक्चर की बात करूं तो शैल विल के बाद हमारा वी वन आएगा। नेगेटिव की बात करूं तो यहाँ पे not plus V one plus other words आएगा। ठीक है, और अगर मैं इंटरोगेटिव की बात करूं तो शैल विल के बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वी वन आएगा। ठीक है, ये सब तो बच्चों वाली चीज़ें हैं भाई, थोड़ा सा हाई लेवल की चीज़ें पढ़ते हैं, यूजेस पढ़ते हैं। सबसे पहला यूज़ होता है टू शो फ्यूचर एक्शन। कोई भी फ्यूचर एक्शन को दिखाने के लिए हम simple future tense का यूज़ करते हैं। ठीक है, इन कंडीशनल sentenses, जितनी भी कंडीशनल sentenses होती हैं उसमें भी हम सिंपल फ्यूचर यूज़ करते हैं। कैसे करेंगे अभी हम लोग देखेंगे। To show future tense through the following sentences. अब देखो यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर्स हैं, ये, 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 ये चारों स्ट्रक्चर जो है दिखने में लग रहा है प्रेजेंट है, लेकिन ये हमको टेंस कौन सा शो करते हैं, फ्यूचर का। वो कैसे, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा। Present tense to show simple future tense. ठीक है, तो स-, अ, सिंपल present tense का यूज़ कर कर भी हम लोग simple future tense शो कर सकते हैं, जैसे कि हमने सिंपल present tense के ही यूज़ में सीखा था, वैसे अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, देखो एक एक करके हम लोग सारा एग्जाम्पल देखते हैं ताकि हर एक चीज़ जो है वो हमारा क्लैरिफाई हो जाए। I will help you, ये जो हमारा स्ट्रक्चर है वो हमारा सिंपल फ्यूचर ही है। ठीक है, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, अभी नहीं, फ्यूचर की मैं बात कर रहा हूँ। My brother will be twenty five next year, मेरा भाई जो है वो अगले साल 25 का हो जाएगा, ये भी हमें future tense शो कर रहा है। I shall buy a car when the police, sorry, when the price comes down, मैं एक कार खरीदूंगा जब प्राइस कम हो जाए। If you come here I shall help you, if you come here I shall help you. अब देखो यहाँ पे एक कंडीशनल सेंटेंस आ रहा है, इफ़ के बाद हम सब्जेक्ट लगाएंगे, फिर यहाँ पे हम वी वन या वी फाइव लिखेंगे, उसके बाद हम कॉमा लगाते हैं, फिर यहाँ पे हम सब्जेक्ट के बाद शैल या will plus V one plus other words का हम यूज़ करते हैं। ये हमारा है स्ट्रक्चर। तो यही है कंडीशनल सेंटेंस। कंडीशनल सेंटेंस का एक मैं सेपरेट वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैं नीचे दे दूंगा और अच्छे तरीके से इसको मैं एक बार फिर से रिव्यू कर दूंगा, ठीक है। तो जितनी भी कंडीशनल सेंटेंसेस होती हैं उसमें हम लोग क्या करते हैं, जो प्रिंसिपल क्लॉज होता है उस प्रिंसिपल क्लॉज में हम लोग शैल विल का यूज़ करते हैं। इफ़ वाले पार्ट में मत लगा देना, जहाँ भी इफ़ लगा है उसके साथ कभी भी शैल विल मत लगाना, गलत हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे देखो बोला है ना, इफ़ यू कम हेयर, अगर तुम यहाँ पे आओगे, आई शैल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। तो आई शैल हेल्प यू जो है वो हमारा प्रिंसिपल क्लॉज है और यहाँ पे यूज़ हो रहा है simple future tense. आगे, when it rains the plants will grow, जब बारिश होगी तब प्लांट ग्रो होगा, ठीक है। डबल डबल future tense कभी मत लगाना बच्चों, क्या नहीं लगाओगे, डबल डबल future tense कभी मत लगाना। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर्स है, जैसे कि मुझे काम करना है, दैट मीन्स आपने अभी तक काम स्टार्ट नहीं किया, आपको करना है। मुझे स्कूल की फ़ी भरनी है, तो आपने अभी तक फ़ी भरा नहीं है, आपको भरना है। In the similar way I have to pay the fees, मुझे फ़ी भरना है। तो जो काम अभी तक आपने किया नहीं है फ्यूचर में करोगे, वहाँ पे आप उसको सिंपल फ्यूचर समझोगे। She has to do this task at any cost, उसको ये काम किसी भी कीमत पर पूरी करनी होगी, ठीक है, या फिर पूरी करनी है। प्रेजेंट में नहीं है, फ्यूचर की बात कर रहे हैं। He is to come to Patna, उसको पटना आना है, वो आया नहीं है, आएगा, ठीक है। You are to appear at the examination, तुम एग्जामिनेशन में बैठने वाले हो, ठीक है, अभी तक बैठे नहीं हो, बैठने वाले हो। The bus is about to start, bus खुलने ही वाली है, यानी कोई भी ऐसा काम जो आपका प्रेजेंट में ना होकर फ्यूचर में होने वाला है, वहाँ पे आप simple future tense लगाओगे। She is about to sing a song, वो एक गाना गाने वाली है। अब देखो यहाँ पे क्या फ़र्क है, इसमें हम बोलेंगे he is to come to Patna, वो पटना आने वाला है, लेकिन अगर मैं बोलूँ he is about to come to Patna, वो पटना आने ही वाला है। The bus is to start, bus खुलने वाली है। The bus is about to start, bus खुलने ही वाली है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, ही वाली है।
ठीक है, और इसमें हम लोग बोलेंगे वाली है। Next, my father is going to buy a new car this Diwali. मेरे पापा इस दिवाली एक नई कार खरीदने जा रहे हैं। तो जब भी आप जा रहे हैं का सेंस यूज़ करते हो, समझ जाओ वो फ्यूचर है। जैसे कि I am not going to spare you, मैं तुम्हें छोड़ने नहीं जा रहा। My father is going to teach him a lesson, मेरे पापा उसको एक सबक सिखाने जा रहे हैं। That means कभी तक वो गए नहीं है, वो काम होने वाला है। कब होगा? फ्यूचर में। I am going to buy a new mobile phone, मैं एक नया मोबाइल फ़ोन खरीदने जा रहा हूँ। That means अभी तक मैंने खरीदा नहीं है। तो जो भी काम फ्यूचर में होने वाला है, Simple Future, ठीक है। He is, he is going to write several weeks, ये मैंने क्या लिख दिया, सेवरल वीक्स नहीं, several books. He is going to write several books, वो कई बुक्स लिखने जा रहा है। That means अभी तक वो लिखा नहीं है, वो लिखने जा रहा है। अब देखो ये वाला जो है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये मैंने आपको कहा था कि जब भी कोई प्री प्लान्ड एक्शन हो उसके लिए हम Simple Future के जगह पर हम सिंपल present tense का यूज़ करते हैं। क्या शो करने के लिए? Future tense शो करने के लिए। तो देखो यहाँ पे सेवन पी एम टुनाइट, यानी आज रात सात बजे, प्री डिफाइंड है, प्री प्लान्ड है, तो इसके लिए हम यहाँ पे will start नहीं लगाएंगे, स्टार्ट्स लगाएंगे। The school reopens on tenth of June, tenth of June को स्कूल वापस खुलेगा। तो ये पहले से प्री प्लान्ड है, तो इसलिए यहाँ पे भी हमने रीओपन्स लगाया, यहाँ हम will open नहीं लगाएंगे, गलत हो जाएगा। ठीक है बच्चों। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा आता है Future Continuous Tense। और कोई भी ऐसा काम जो फ्यूचर में हो रहा होगा, जैसे कि जो काम हो रहा था पास्ट कॉन्टिन्यूअस, जो काम हो रहा है वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, लेकिन जो काम हो रहा होगा फ्यूचर में उसके लिए हम यूज़ करते हैं Future Continuous Tense। इसमें आपको ध्यान रखना है कि shall be plus V four, shall, अरे ये स्ट्रक्चर सब मिस्टेक कैसे हो गया, shall not be plus V four, कुछ इसमें प्रॉब्लम आ रहा है जिसकी वजह से बार-बार एडिट मुझे करना पड़ रहा है। मैं सही कर रहा हूँ लेकिन बार-बार वो वापस से पुराने मोड पे चला जा रहा है, इसीलिए ऐसा हो रहा है। शैल विल के बाद हम सब्जेक्ट लगाकर बी प्लस वी फोर लगाएं। देखो इसमें वी ही गायब हो गया, कमाल करते हो पांडे साहब। नेक्स्ट, अब इसका यूज़ कहाँ करेंगे वो तो मैंने आपको बता दिया। Future tense में कोई एक्शन अगर हो रहा होता है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं Future Continuous Tense। अब देखो example, he will be playing cricket tomorrow morning, वो कल सुबह क्रिकेट खेल रहा होगा, ठीक है, रहा होगा। She will be staying there, वो वहाँ पे ठहर रही होगी, ठीक है, या फिर वो वहाँ पे ठहरी होगी।
At this time tomorrow I shall be watching this film, या फिर जब भी याद रखना एट दिस टाइम लगा दे और फ्यूचर टाइम बता दे तो वहाँ पे आप इसका यूज़ करना, ठीक है। कल इस समय मैं खा रहा हूँगा, कल इस समय मैं गा रहा हूँगा, वैसे ही कल इस समय मैं वो मूवी देख रहा हूँगा। When you get home I will be reading, जब तुम घर पहुँच रहे होगे या फिर जब तुम घर पहुँचोगे मैं पढ़ रहा हूँगा, ठीक है। ध्यान रखना कुछ कुछ ऐसे कनेक्टर्स हैं जैसे व्हेन हो गया, एज सुन एज हो गया, इफ़ हो गया, इन सब के साथ कभी future tense मत लगाना, ठीक है। इसके बाद वाला जो सेंटेंस होगा ना उसके साथ future tense लगाना। इन सब के लिए भी मैं आप लोगों के एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें मैं सारी चीज़ें सिखाऊंगा। Next, future perfect tense, definitely perfect tense है तो हमारा शैल विल के बाद हैव आएगा plus V three, shall will not have, देखो यहाँ पे मिस्टेक हो गया, shall will not have plus V three और उसके बाद shall will plus subject plus have plus V three, ठीक है। तो परफेक्ट टेंस जहाँ देखो वहाँ वी थ्री लगेगा, फ्यूचर है तो वहाँ पे हमारा शैल और विल आएगा, ठीक है। अब हमको कोई ना कोई वी वन चाहिए इसलिए हमने यहाँ पे हैव लगा दिया, वेरी सिंपल। अब देखते हैं यूजेस। Future perfect tense का सबसे पहला यूज होता है for an action that will have been completed in future by a definite time, यानी किसी भी एक डेफिनेट टाइम तक, ये मान लो एक डेफिनेट टाइम है, इस टाइम तक कोई एक्शन जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, तब हम Future Perfect लगाते हैं। जैसे by Monday, by Tuesday, by January, by February, before Monday, before Tuesday, before January etcetera, ठीक है। यानी बाई और बिफोर, इन दोनों का यूज़ ज़्यादा होता है। चलो देखते हैं example. We will have finish this task before Monday, यानी मंडे से पहले हम लोग इस काम को कर चुके होंगे, खा चुके होंगे, जा चुके होंगे, ऐसे करके। His brothers will have finish the work by next month, यानी अगले मंथ तक उसके भाई लोग इस काम को फिनिश कर चुके होंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे डेफिनेट टाइम दिया हुआ है, by next month, before Monday and last. By this month next year I shall have completed thirty books, यानी ये मान लो अगला साल इसी महीने की बात कर रहा हूँ, तब तक मैं तीस बुक कंप्लीट कर चुका होऊँगा। यानी फ्यूचर में अगर कोई टाइम देकर कोई एक्शन के कंप्लीट होने की बात की जाए तो समझ जाना वहाँ पे हमें Future Perfect tense लगाना है। क्या बोला मैंने कि फ्यूचर में अगर डेफिनेट टाइम देकर कोई एक्शन के कंप्लीट होने की बात की जा रही हो तो समझ जाना हमें वहाँ पे Future Perfect tense लगाना है, ठीक है बच्चों। लास्ट, Future perfect continuous tense, तो कोई ऐसा काम जो फ्यूचर में कुछ समय तक चल रहा होगा वहाँ पे हम Future Perfect Continuous Tense लगाते हैं। ठीक है, इसमें आपका ऐसा आएगा shall will have been plus V four, shall will not have plus V four, ठीक है, shall will not have been plus V four. सब में स्ट्रक्चर में यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, ठीक है, I am really sorry for that, for that. उसके बाद इंटरोगेटिव में शैल विल के बाद subject plus have been plus V four plus other words, ठीक है। यूजेस, ये पहला यूज मैंने आपको बता दिया। To show that an action that will be continued, continued in future for a definite time. Future में कोई डेफिनेट टाइम के लिए कोई एक्शन अगर हो रहा होगा, कॉन्टिन्यूअस होगा, चल रहा होगा, तो वहाँ पे हम लगाते हैं future perfect continuous tense. Note, for a definite point of time in future from is used instead of since. यानी अगर मैं Future Continuous Tense की बात कर रहा हूँ तो उसमें गलती से भी सिंस मत लगाना, वहाँ पे हम लगाते हैं फ्रॉम। हाँ, फॉर लगा सकते हो, जैसे कि कोई पीरियड हो तो कोई पीरियड के लिए आप फॉर लगा सकते हो, और कोई पॉइंट ऑफ टाइम के लिए जहाँ पे आप सिंस यूज़ करते थे हर एक जगह पे, उस जगह पे आप से यूज़ करोगे फ्रॉम। कहाँ पे? फ्यूचर में। अरे Future Continuous लिख दिया, Future Perfect Continuous Tense, यानी फ्यूचर में हम सिंस का यूज़ करते नहीं है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आया कि सर क्यों नहीं करते? क्योंकि सिंस का जो मतलब होता है वो होता है अब तक, अब तक। इसका मतलब पास्ट में कोई काम स्टार्ट हुआ और वो प्रेजेंट में अब तक कितना देर तक चला वो बताता है, फ्यूचर की बात नहीं करता ये, इसीलिए हम फ्रॉम का यूज़ करते हैं। जैसे एग्जांपल देखते हैं, I will have been going to my new school from Monday. मैं मंडे से अपना न्यू स्कूल जा रहा हूँगा। The farmer will have been working in the field. Farmer जो है वो फील्ड में काम कर रहा होगा। He will have been playing a football match for two days. वो दो दिनों के लिए एक फुटबॉल मैच खेल रहा होगा। तो देखो रहा होगा तो है, लग रहा है ना कॉन्टिन्यूअस है, लेकिन टाइम दिया है। तो जहाँ आपको लगे कॉन्टिन्यूअस हो लेकिन टाइम दिया हो, वहाँ पे आप परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करोगे। ठीक है, ये मैं हर एक टेंस की बात कर रहा हूँ। By the end of this month I shall have been teaching here for five days. Five years हो जाएगा यहाँ पे, कितना मिस्टेक हो गया जी। ठीक है, देखो फाइव ईयर्स हो जाएगा। इस महीने के लास्ट तक, इस महीने के लास्ट तक मैं यहाँ पर पाँच सालों तक पढ़ा रहा हूँगा।
यानी मैंने स्टार्ट किया था पास्ट में, पर अभी भी फ्यूचर में होगा, ये चल रहा है और होगा, यानी पाँच साल मेरे कंप्लीट हो जाएंगे, कहने का मतलब ये है। ठीक है, फिर से बता दे रहा हूँ, फ्यूचर में अगर कोई काम स्टार्ट होकर लंबे समय तक चलने वाला है तो वहाँ पे आप future perfect continuous tense use करोगे। सेकेंड पॉइंट, सिंस का यूज़ नहीं करोगे, फ्रॉम का यूज़ करोगे। ठीक है बच्चों, आ जाओ कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। पहले वीडियो पॉज कर लो, बना लो, फिर वापस आओ। हो गया, चलो अब देखते हैं। Look at the sky, it dash to rain. क्या हो सकता है यहाँ पे, will go या is going? Very simple, is going, it is going to rain. ठीक है, next, unless we now we can't be there on time. बताओ यहाँ पे स्टार्ट होगा या स्टार्ट will start होगा, जल्दी बताओ क्या होगा। क्यों दिमाग हिल गया ना? तो देखो अनटिल, टिल और तुम्हारा हो गया अनलेस, इसके साथ कभी भी future tense तो मत लगाना। क्या लगाओगे? Simple present tense. तो टिल, अनटिल, अनलेस, इनके साथ हमेशा सिंपल present tense का यूज़ करेंगे future tense को दिखाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा will start तो कट जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा start. Next, the term two dash from fifteenth of December. बताओ जो सेकेंड टर्म होगा वो पंद्रह दिसंबर से स्टार्ट होगा, कहने का मतलब है। तो भाई यहाँ पे क्या लगेगा? वेरी सिंपल, यहाँ पे हमारा टाइम दिया हुआ है, कहीं भी हमारा डेफिनेट टाइम हो, क्या हो, डेफिनेट टाइम हो, या कह सकते हैं हम प्री प्लान्ड हो, प्री प्लान्ड हो। भाई ये स्टार्ट होगा तो अचानक तो स्टार्ट नहीं होगा, ये प्री प्लान्ड है। तो कोई भी एक्शन अगर प्री प्लान्ड हो तो वहाँ पे हम simple future tense नहीं लगाते हैं, हम वहाँ पे सिंपल present tense लगाते हैं। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, स्टार्ट्स। ठीक है, चलो next, I will telephone you when I dash. अभी मैंने आपको कहा कि व्हेन के साथ कभी भी हम future tense नहीं लगाते हैं, व्हेन के साथ हम क्या लगाते हैं, सिंपल present tense. तो ढूंढो भाई इन दोनों में सिंपल प्रेजेंट क्या है, हैव। तो यहाँ पे हो जाएगा हैव। ठीक है बच्चों, next, you dash the bill by the time the item arrives. तो यहाँ पे देखो कभी भी दो दो future tense नहीं होता है ना, तो इसीलिए एक सेंटेंस आपका क्या हो चुका है, सिंपल प्रेजेंट में जा चुका है। अब कहने का मतलब क्या है, देखो बाय लगा दिया, तो बाय लगा दिया that means कि फ्यूचर में कोई काम के ख़त्म होने का टाइम दे दिया है, तो वहाँ पे आप क्या लगाते हो, Future perfect tense. अभी थोड़ा देर पहले मैंने बताया कि फ्यूचर में कोई डेफिनेट टाइम तक कोई अगर एक्शन ख़त्म होने की बात की जा रही है तो वहाँ पे आप Future Perfect Tense लगाओगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, will have received, यानी तुम्हें बिल मिल चुका होगा जिस समय तक ये आइटम पहुँचेगा। ठीक है, समझ गए ना। You will have received the bill by the time the item arrives.
And <clears throat> thank you so much my dear students and my dear friends for watching this video. इस पूरे टेंस के सीरीज़ में मेरे साथ बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही और भी बहुत सारी वीडियोस ग्रामेटिकल टॉपिक पे आने वाली हैं। और स्टडी नेट चैनल को भी जाकर सब्सक्राइब कर लेना, मेरे नाम का विश्वेश विश्वास को भी सब्सक्राइब कर लेना। और ऐसे ही मिलता हूँ अगले वीडियोज़ में। एंड तब तक के लिए everyone take care, be safe, keep learning and keep watching be smarty.